एक समय ऐसा भी था जब मैं अपने डैमेज बालों से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी और उस समय मैंने अपने बालों को कट करा लिया था। ये पिक्चर आप लोग देख सकते हैं, ये लगभग एक से डेढ़ साल पहले की पिक्चर्स है जब मैंने अपने बालों को कट करा लिया तो बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे थे, टूट रहे थे। मेरी तबीयत ख़राब थी इसलिए मैंने बाल कट करा लिए थे, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद मैंने अपने बालों की कंप्लीट हेयर केयर शुरू की, जिससे मेरे बाल जो हैं बहुत ही ज़्यादा सिल्की, स्मूथ और शाइनी हो गए। कम्प्लीटली मेरे बाल जो है ना वो बिल्कुल तरीके से बदल गए। मेरे बाल हेल्दी भी हो गए, स्ट्रॉन्ग भी हो गए और मेरे बालों की ग्रोथ भी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। तो आज मैं अपने बालों के लिए एक सीक्रेट रेमेडी जो अप्लाई करती हूँ डेली बेसिस पे, वो आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। बिना किसी देर के चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. Hello friends, welcome to my channel Black Beauty Style. एक समय ऐसा भी था फ्रेंड्स जब मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो गए थे और मैंने अपने बालों को कट करा लिया था। उसी समय की पिक्चर्स मैंने आप सभी के साथ शेयर की है और ये पिक्चर्स बहुत ही ज़्यादा ओल्ड नहीं है, केवल एक से डेढ़ साल पुरानी है। उसके बाद मैंने अपने बालों की कंप्लीट हेयर केयर शुरू की, जिसकी वजह से मेरे बालों की ग्रोथ यानी उसकी लंबाई काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। बालों की लंबाई को बढ़ाने को लेकर के मैंने बहुत ही सिंपल सिंपल और छोटे छोटे प्रोसेस स्टार्ट किए, जैसे कि ऑयलिंग हो गया, एलोवेरा जेल हो गया और थोड़ा बहुत खाने पीने का भी ध्यान रखा है। जैसे कि मैं सुबह सुबह मूंग दाल खाती हूँ भिगो करके, स्प्राउट्स जिसे कहते हैं वो मैं खाती हूँ, साथ में थोड़े बहुत मेथी के दाने भी खाती हूँ और इन सभी चीज़ों का बहुत ही अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। वो लोग जो अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं उनके लिए ये खास तौर पे मैं एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ, बहुत ही आसान है। और इसके लिए आप देख सकते हो कि मैंने एलोवेरा लीफ लिया है, यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा लीफ लिया है और उसे अच्छे से वॉश करने के बाद कट करके मैं उसका जेल जो है वो निकाल रही हूँ। तो आपको भी सबसे पहले एलोवेरा का जेल लेना है, लेकिन हाँ मार्केट वाला aloe vera gel please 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 मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, उसका इस्तेमाल आप लोग ना कीजिएगा। अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो आपको ओरिजिनल एलोवेरा जेल लेना पड़ेगा, लीफ वाला, पत्ते वाला। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एलोवेरा जेल जो है उसे निकाल लेना है। अब इसका फाइन सा पेस्ट हमें बनाना है, जिसके लिए मैं यहाँ पे मिक्सी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हो कि हमें अच्छा सा फाइन सा एक एलोवेरा जूस मिल चुका है, जो कि बिल्कुल फ्रेश है, बिल्कुल ऑर्गेनिक है। इसी तरीके से आपको जूस निकाल लेना है। एलोवेरा का जेल इस्तेमाल करके आप लोग अपने बालों की लंबाई को बढ़ा सकते हैं और ये मैंने एक बार नहीं बल्कि कई बार ट्राई किया है। जब भी मेरे बाल झड़ने टूटने लगते हैं तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं एलोवेरा जेल इस्तेमाल करती हूँ अपने बालों पे। लेकिन यहाँ पे हमने एलोवेरा जूस निकाला है और इसके साथ एक और इंग्रेडिएंट यानी कि ऑयल इस्तेमाल किया है। यहाँ पे मैंने coconut oil का इस्तेमाल किया है। आपको भी coconut oil का ही इस्तेमाल करना है। देखिए coconut oil बहुत ही सस्ता होता है, दस रुपये का आप चाहे तो भी खरीद सकते हो और आसानी से हर जगह मिल जाता है और बहुत ही नॉर्मल तरीके से ये हर किसी को सूट करता है। ऐसा नहीं कि बहुत महंगा कोई ऑयल इस्तेमाल करना चाहे। हाँ, अगर आप चाहे तो इसमें कैस्ट्रो ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दो ही ऑयल जो है मैं आप सभी को रिकमेंड करूँगी। अगर आप coconut oil नहीं लगाना चाहते या नहीं यूज़ करते तो आप यहाँ पे कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल कीजिएगा। लेकिन इसके अलावा मैं कोई और तीसरे ऑयल के बारे में आपको सजेशन नहीं दे रही हूँ कि आप तीसरा कोई ऑयल इसमें ऐड कीजिएगा। तो इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद आपको इसे अपने बालों पे अप्लाई करना है। केवल बालों पे अप्लाई नहीं करना है, आपको इसे अपने स्कैल्प पे अप्लाई करना है। देखिए, जब हमारी स्कैल्प अच्छी होगी ना, तभी हमारे बालों की ग्रोथ अच्छी होगी, हमारे बालों की हेल्थ अच्छी होगी। इसलिए स्कैल्प को सही रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और इसके लिए ऑयलिंग सबसे ज़्यादा बेस्ट माना जाता है। आपके स्कैल्प पे ऑयल मसाज होना चाहिए ताकि आपके स्कैल्प पे ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ हो। अगर आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन अच्छी तरह से होता है तो ये आपके बालों को जड़ों से पोषण देने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। वहीं अगर आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, आपके स्कैल्प ड्राई रहता है, उसमें डैंड्रफ रहता है, इचिंग रहता है, तो आपके जो बाल है ना वो जड़ से न्यूट्रिशन नहीं ले पाते हैं, पोषण नहीं ले पाते हैं। इसी कारण वो जड़ से बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, ऊपरी लेयर उनकी डैमेज होने लगती है, बाल बिल्कुल रफ दिखाने लगते हैं, धीरे धीरे वो बेजान हो जाते हैं, रूखे सूखे, और फाइनली वो बिल्कुल कमज़ोर होके टूटने गिरने लगते हैं। तो इसलिए आप लोगों को अपने बालों को अगर हेल्दी रखना है तो स्कैल्प का विशेष रूप से ध्यान दीजिए। वीकली आप लोगों को हेयर पैक लगाना है, हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार अपने बालों में ऑयलिंग करनी है, दो से तीन बार आपको शैम्पू करना है, केमिकल वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं करना है, ज़्यादा केमिकल वाले कंडीशनर का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं डेली बेसिस पे आप सभी के साथ ऐसी नेचुरल होम रेमेडीज शेयर करती रहती हूँ फ्रेंड, जिसको अगर आप लोग अपने हेयर केयर रूटीन में शामिल कर लेते हैं तो आपको मार्केट से किसी भी तरीके के प्रोडक्ट को लगाने की, खरीदने की आवश्यकता नहीं होगी। इसे आपको बहुत ही अच्छे से अपने बालों में लगा लेना है, पूरी तरीके से स्कैल्प पे, साथ ही साथ आपको अपने पूरे बालों की लंबाई पे लगा लेना है। उसके बाद आपको अपने स्कैल्प पे मसाज करना है। नॉर्मली आप अपने हाथों से मसाज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एक टूल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे बहुत लोग कहते हैं कि ये कंघी है, बहुत लोग कहते हैं कि ये मसाज करने वाला। मैं भी आज तक कन्फ्यूजन में हूँ कि इससे मसाज किया जाता है या फिर ये बॉयज़ के लिए कंघी का इस्तेमाल किया जाता है, मुझे नहीं पता। आप लोग को पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं इसका इस्तेमाल करती हूँ अपने बालों में मसाज करने के लिए, और जिनके पास नहीं है वो लोग देख सकते हैं, हाथों से भी आप लोग चाहो तो मसाज कर सकते हो। अब आप सभी को लगेगा कि बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं कर सकते, तो देखिए अगर आपके बाल इतने ज़्यादा टूट रहे हैं, अगर आप अपने बालों से प्यार करते हो तो थोड़ा बहुत तो एफर्ट लगाना ही होगा। बिना एफर्ट लगाए, बिना कुछ किए कुछ भी हासिल नहीं होता है, ये बात आप सभी समझ रहे हैं। अगर आप अपने बालों की ग्रोथ देखना चाहते हो, बालों को हेल्दी बनाना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें तो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। अगर आपको खुद से मसाज करने में प्रॉब्लम होता है तो ये मात्र दस रुपये का मिलता है, नॉर्मल मार्केट में मिल जाता है, उसे आप ले आइए और अच्छे से जैसे आप कंघी करते हो ना, ठीक उसी तरीके से कर लीजिए।
उसके बाद आप इसे लगा करके छोड़ दीजिए ओवरनाइट। मैं पूरी रात को इसे छोड़ देती हूँ और उसके बाद अगली सुबह मैं शैम्पू करती हूँ। शैम्पू हमेशा बिना केमिकल वाला ही इस्तेमाल कीजिए। मैं आप सभी को एक शैम्पू रेकमेंड कर रही हूँ जिसे सतरीठा नाम से आप लोग जानते हैं। सतरीठा शैम्पू बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा पुराना शैम्पू है वो, और आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑनलाइन भी मिल जाता है, ऑफलाइन भी मिल जाता है बहुत ही आसानी से। या फिर आप लोग चाहो तो बच्चों के लिए जो शैम्पू आता है ना, बार बार मैं बताती हूँ कि माइल्ड शैम्पू का इस्तेमाल किया करो, तो बच्चों वाला शैम्पू भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। लेकिन प्लीज़ मार्केट वाले केमिकल वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल आप लोग कम से कम कीजिए। अगर आप अपने बालों को हेल्दी रखना चाहते हैं, लंबे समय तक आप अपने बालों का मनचाहा ग्रोथ पाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इस तरीके से इस रेमेडी को आप लोग हफ्ते में दो से तीन बार अप्लाई करके अपने बालों की लेंथ को बढ़ा सकते हो, अपने बालों को लंबा, काला, घना, खूबसूरत बना सकते हैं। जो भी बातें मैंने आप सभी को बताई हैं वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं, यानी कि आपको अपने बालों में ऑयलिंग करनी है, कोई भी हेयर पैक है उसे आपको वीकली अप्लाई करना है, जो कि आप स्पेशली अपने बालों के लिए अप्लाई करते हो। मैंने बहुत सारे हेयर पैक आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। साथ ही साथ आपके बालों में ऑयल को लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऑयल लगाइए, मसाज कीजिए और थोड़ा बहुत अपने खाने पीने पे, अपने डाइट पे ध्यान रखिए। इन सभी बातों को आप थ्री मंथ तक फॉलो करिए आंख बंद करके, और देखते ही देखते आपके बालों की कंडीशन है पूरी तरीके से चेंज हो जाएगी, आपकी बालों की ग्रोथ बढ़ेगी। उम्मीद है कि वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगी आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.